स्वतंत्र भारत के इत्यास में 28 मई की तिथी एक गौरव साली अधिति की रूप में दर्ज होने जारी है जब देश के इससी प्रधान मंत्री जी के द्वारा भारत के लोक्तंत्र की प्रतीक भारत त्वाशियों को नई संसत भेंट की जाएगी यह एक एत्यासिक आउसर होगा इस एत्यासिक आउसर को गरिमा में और गौरव साली बनाने की वज़ाए कॉंग्रेस समेथ विपक्सी दलों के द्वारा जिस प्रकार की बयानवाजी हो रही है वात्यंत ही दुखद और गयर जिमिदराना है लोक्तंत्र को कमजोर करने वाला है और भारत की लोक्तंत्र जिस पर पुरा भारत गौरव के अनभूति कर रहा है पुरी दुनिया जिस पर गौरव के अनभूति करता है जो न किवल दुनिया का सबसे बड़ा लोक्तंत्र है बलकि भारत लोक्तंत्र की जन्नी की रूप में भी दुनिया के अंदर प्रधानमंत्री जी ने उसको एक नई पैचान दी है उस भारत के लोकतंद्र को कमजोर करने जैसा भी ये बयान बाजी है ऐसा नहीं कि इस प्रकार के गौराव साली छण को जो आज बिपक्स के बयानों से बिवादित करने का पुछित प्रयास हो रहा है मुझे लगता है कि ये देश इस प्रकार की बातों को किसी भी स्थिति में स्विकार नहीं करेगा और संसत से जुड़ी वे आज की अनसार जो नई पारलेमेंट है नियू पारलेमेंट आज की आउस्थिक्ता के अनरूप आगा में सो वर्स के विजन को दिहान में रख करके बहुत दोरदर्सी तरीके के साथ बनाई गई है सभी को पुरातन और आधुनिक दोनों बातों का समावेश करते वे हर एक पारलेमेंटरी दियन को वहाँ पर इस्वेश मिल सके उनके लिए हर प्रकार की सुविधा और आम जन की आवाज को सुनने का एक महत्वपुन मंच्व हमारी संसत बन सके इस दिश्य भारत की नई संसत उसका एक परतीक बनने जा रही है जो दुनिया के लिए भी एक आदर्स बन सकती है लेकिन विपक्स के इस प्रकार की बयान बाजी है अत्यान्थी छोपकारी है एसानिय की पहली बार देश के प्रधान मंत्री इस प्रकार के कई स्वी उद्घाटन के साक्सी बन रहे हो इससे पहले पार्लेमेंट एनेक्सी का उद्घाटन ततकालीन प्रधान मंत्री स्रीमती इंद्रा गांधी जी की द्वारा क्या जा चुका है पार्लेमेंट लैबरेरी का सलानियास पूर प्रधान मंत्री स्वर्गे राजीव गांधी जी के द्वारा रखी गई थी ऐसे नेक उद्हरन हैं और उस सब के बावजूद नियू पार्लेमेंट के सैथियासिक कारिकरम को जिस तरीके से गर्मा में कारिकरम को, गौरव साली छण को, एथियासिक पल को साक्ति बन करके देश स्वाश्यों के लिए गर्मा में और गौरव में बनाने के ऐसर से बिपक्स अपने गैर जमाधारान बयानों के माध्यम से धुमिल करने का कुछित प्रियास कर रहा है मुझे लगता है कि इस देश और इस देश की जनता जनारदन इसके कदही स्विकार नहीं करेगी हम तो अपील करेंगे कि सभी लोगों को इस औसर पर साक्सी बनना चाहिए सहित्यासिक छणका और भारत के लोकतंद्र को मजबूत बनाने के आवहान के साथ हम सब को जुड़ना चाहिए